नमस्का दोस्तों स्वागत है आपका टिंग्रिंग लेब में ओपन आपस डाइटर के यूशी दे चल लेए थी उसमें मैं आज आपको बताऊंगा format paint brush का यूज करना format paint brush क्या होता standard toolbar में एक tools होता है जो आपको इसमें पहले बाला जो format होगा कि इसको कैसे अपलाई करना है सबसे पहले में देखता हूं आपको standard toolbar में देखेगा यह क्या होता है के standard toolbar होता है इसमें different menu होते हैं यहां पे ओता यह यह होता है format paint brush डाइट तो format paint brush को अपन को standard toolbar में से select करना है उसके बाद content को select करना है इस content से अपने को format को copy करना है right उसके बाद किस content में अपने को apply करना परता जैसे यह लेखा हुआ ही first computer where use primary for numerical calculation right तो मैं यहाप primary को select कर लेता हूँ इसके बाद मैं फॉर्मेट पर इसको select कर लेता हूँ मैं जी मैंने primary वाला content copy कर लिया है और मैं apply कर देता हूँ इस all all प्यरा में इसके लिए मुझे all प्यरा को select करना पड़ेगा एंड इसके बाद देखेगा एक बारों में कर लिए करके बता देता हूँ immediate को मैंने select किया right format प्यर्मेट परेंड वरस को choose किया उसके बाद पूरा paragraph मैंने select कर लिया जिस paragraph पर मुझे format परेंड वरस का यूच कर ला है देखेगा मैंने अभी एलो वाला अरे बिलू वाला प्यर्माच को पॉर्मेट को कॉपी किया था उस पॉर्मेट को मैंने वापरफो बन बन 1 2 2 3 4 5 5 टाभ उसको select किया उसके बाद को अप्लाई किया इस तरही की से आपकी उचक करना format परेंड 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 य सको मैं आगें करके बता देता हूं सब्सक्वर मैंने इस वाले लाएन का एक format को को कॉपी किया ब्रसस within Oui यह 500 प्रसमाइं के सब्सक्राइब अब इसके बाद मुझे इस इस कंटेंट पर फॉल्मेट इपलाई करना है बहूं करता हूं अब अब यह ऐसा हो गया ब्लैक तो कुछ सिमिलर फॉर्मेट को चाहिए आपको अलाइन्मेंट वाला पॉर्शन आया अपलाई करना हो या इंडेंटेशन वाला करना हो या सबस्क्रिप्स परिश्क्रिप्स करना हो तो सेम फॉर्मेट का अपलाई कर सकते हैं सबसे अच्छा फीचर्स होता है फॉर्मेटिंग फ